Hi friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आपके साथ ये खूबसूरत सा डिज़ाइन का वीडियो शेयर करने वाली हूँ। इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पर डाल सकते हैं। इसको बनाना भी बहुत आसान है और बना हुआ ये बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत भी लगता है। इसको आप लेडीज़ cardigan जैकेट या फिर गर्ल्स टॉप पर डाल सकते हैं। और इसको जेंट्स स्वेटर पर अप्लाई करें, बना हुआ ये बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये डिज़ाइन जो है ये तीन के मल्टीपल फंदों पर चलता है और छः सिलाई का डिज़ाइन है। आपने छः सिलाइयाँ जो है वो अपने पूरे प्रोजेक्ट में रिपीट करते हुए जानी है। ये इसका इसका लुक देखिए आप, कितना प्यारा खूबसूरत लगता है। और बैक साइड जो है इसकी ऐसे आती है, ये भी बहुत ज़्यादा फिनिशिंग के साथ आती है। तो चलिए अब मैं आपको बनाकर दिखाती हूँ कि इस डिज़ाइन को जो है वो हम कैसे बनाएंगे। और मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं, मेरे डिज़ाइन अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर किया करें। और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। तो चलिए मैं आपको दिखाती हूँ कि ये डिज़ाइन हम कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पर फिफ्टीन स्टिचेस लिए हैं और तीन के मल्टीपल करके फिफ्टीन स्टिचेस। और इसके लिए हमको जो है कोई भी फंदा एक्स्ट्रा नहीं चाहिए होगा। आपने जब भी फंदे लेने हैं तीन तीन के मल्टीपल करके ले लेने हैं और ये जो डिज़ाइन है आपका बन जाएगा। और यहाँ पर मैंने थोड़ा सा बॉर्डर बना लिया है चार सिलाइयों का। अभी हम जो डिज़ाइन की जो पहली सिलाई है उसको हम बनाएंगे। डिज़ाइन की हमारी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। तो ये जो सिलाई है वो हमारी पूरी सीधी बुनी जाएगी। डिज़ाइन की पहली सिलाई इसको हम सीधा बुनेंगे। अभी हम आ गए हैं रॉन्ग साइड पर। ये हमारे डिज़ाइन की दूसरी सिलाई है। इसको हमने रॉन्ग साइड से पूरा उल्टा बुनकर कंप्लीट करना है। तो फ्रेंड्स, अभी हम आ गए हैं राइट साइड पर। ये हमारे डिज़ाइन की थर्ड रो है। इसको हमने कैसे बनाना है आप ध्यान से देखिएगा। ये पहला फंदा एज स्टिच है, इसको हम ऐसे ही उतारेंगे। अब धागा अपनी ओर करेंगे और एक फंदा हम यहाँ से उल्टा बुनेंगे। ऐसे उल्टा बुना, धागे को हम पीछे करेंगे और ये जो दो फंदे हैं इनके बीच में से हम ऐसे सिलाई डालेंगे, इस तरह से सिलाई डालेंगे और एक फंदा हम बनाएंगे। एक्स्ट्रा लूप हमने निकालनी है और ऐसा जो फंदा है थोड़ा सा हमने लूज़ रखना है, ना ज़्यादा टाइट रखेंगे ना ज़्यादा लूज़ रखेंगे। धागा ऐसे घुमाएंगे सिलाई के ऊपर से, एक फंदा यहाँ पर बनाएंगे और ये जो दो फंदे हैं इसको लेंगे और ऐसे बैक से दो फंदों का एक कर देंगे इस तरह से।
अभी फिर से हमारा जो डिज़ाइन है वो रिपीट होगा। यहाँ से एक फंदा उल्टा, धागा पीछे करेंगे, इन दो फंदों के बीच में से यहाँ से हमने सिलाई को डालना है। फिर ऐसे लूप निकाल कर लाएंगे, ऐसे एक फंदा बनाएंगे और इसको हमने सिलाई के ऊपर से एक डाला धागे को और एक फंदा बना लिया। और ये दो फंदे जो हैं ऐसे बैक से लेंगे और दो फंदों को ऐसे एक बना लेंगे। ये हमारे तीन फंदे हो गए यहाँ। इसी को हमने पूरी सिलाई में जो है वो रिपीट करते हुए जाना है। एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, दो फंदों के बीच में से सिलाई को डालेंगे, एक एक्स्ट्रा फंदा बुनेंगे, लूप निकाल कर लाएंगे, धागे को लपेटेंगे, सिलाई के ऊपर फंदा बनाएंगे और इन दो फंदों को बैक से दो का एक कर लेंगे। ऐसे ऐसे किया। ये देखिए अभी फिर से रिपीट वही होगा और लास्ट में हमारा एक फंदा उल्टा आएगा और ये हमारा एज स्टिच सीधा बुना जाएगा ऐसे। ये देखिए ऐसे आया है। ये हमारी थर्ड रो है और अभी हम आ गए हैं रॉन्ग साइड पर। ये हमारे डिज़ाइन की जो है ये फोर्थ रो है। इसको हम कैसे बुनेंगे आप ध्यान से देखिएगा। ये पहला फंदा एज स्टिच है, इसको हम ऐसे ही उतारेंगे। अभी धागे को पीछे करेंगे, जो फंदा यहाँ से हमने उल्टा बुना है इस साइड से, यहाँ से वो सीधा बुना जाएगा। सीधा बुनेंगे ऐसे। अभी धागे को अपनी ओर करेंगे और ये जो तीन फंदे हैं, हमने जो फंदे बनाए हैं यहाँ से, ये देखिए ये तीन फंदे जो हैं इनमें से पहला फंदा उल्टा बुनेंगे एक, और ये वाला फंदा दूसरा, इसको भी हमने ऐसे उल्टा बुनना है। दो फंदे हो गए। और जो फंदा हमने एक्स्ट्रा बनाया है ये देखिए बीच में से, इसको हमने ऐसे ही उतार देना है, ऐसे, इसको बुनना नहीं है। इस तरह से किया। वो धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे, धागा अपनी ओर, ये दो फंदे उल्टे, एक दो फंदे उल्टे बुने। इसको फंदे को बिना बुने ऐसे ही उतार लेना, इसको बुनना नहीं है। धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, दो फंदे उल्टे, एक बिना बुने ऐसे ही उतार लिया, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा बुना, धागा अपनी ओर किया, दो फंदे हमने उल्टे बुने हैं और इस फंदे को हमने ऐसे ही उतारा, धागा पीछे किया, एक फंदा सीधा और ये लास्ट का फंदा एज स्टिच हमारा उल्टा बुना जाएगा।
तो फ्रेंड्स, अभी हम आ गए हैं इस डिज़ाइन की पांचवीं सिलाई पर। ये पहला फंदा एज स्टिच है, इसको हम ऐसे ही उतारेंगे, धागा अपनी ओर करेंगे। ये एक फंदा जो है इसको हमने उल्टा बुनना है, ऐसे देखिए, ऐसे उल्टा बुना। धागे को हम पीछे करेंगे और ये जो फंदा है हमने बिना बुने उतारा, इसको ऐसे पहले उतार लेंगे, इसको बुनना नहीं है। धागा अपनी ओर करेंगे। ये जो दो फंदे हैं इनको हमने उल्टा बुनना है, देखिए ऐसे एक और ये दो, दो फंदे उल्टे बुने। धागा हम पीछे करेंगे और ये जो फंदा हमने बिना बुने उतारा है ना, ये वाला ऐसे, इसको हमने ऐसे इन फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देना है, ये देखिए, ठीक है। अभी धागा अपनी ओर करेंगे, फिर से रिपीट होगा, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे किया, इस फंदे को हमने ऐसे ही उतार लेना है पहले, फिर धागे को अपनी ओर कर लेना है और दो फंदे हमने उल्टे बुन लेने हैं। धागे को पीछे करेंगे और ये जो फंदा है हमने बिना बुने उतारा, इसे इसको हमने इसके ऊपर से ऐसे गिरा देना है, ये देखिए ऐसे। अभी धागा अपनी ओर करेंगे, फिर से इस फंदे को उल्टा बुना, धागा पीछे किया, इसको बिना बुने उतारा, धागा अपनी ओर किया, दो फंदे उल्टे बुने, धागे को पीछे करेंगे, इस फंदे को इन दोनों फंदों के ऊपर से ऐसे गिरा देंगे, देखिए ऐसे। धागा अपनी ओर किया, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, इसको ऐसे उतारा, धागा अपनी ओर किया, दो फंदे उल्टे बुने, धागा पीछे किया, इसको हमने इनके ऊपर से ऐसे गिरा देना है। और ये लास्ट में एक फंदा उल्टा और धागा पीछे करेंगे, ये हमारा एज स्टिच सीधा ऐसे, ये देखिए। अभी हम आ गए हैं रॉन्ग साइड पर और ये हमारे डिज़ाइन की जो है सिक्स रो है, छठी सिलाई है। इसको हमने ये पहला फंदा एज स्टिच है, इसको उतारेंगे, धागा पीछे किया, ये एक फंदा सीधा, ये देखिए जो हमारा सीधा फंदा आ रहा है ना यहाँ से, इसको हमने सीधा बुनना है। धागा अपनी ओर करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, धागा पीछे करेंगे, अभी एक फंदा सीधा, धागा अपनी ओर, दो फंदे उल्टे। जो छठी सिलाई है हमारी ना वो इसी तरह से कंप्लीट होनी है। एक फंदा हम सीधा बुनते जाएंगे और दो फंदे जो हैं वो हमने उल्टे बुनते जाना है। तो ये देखिए, ये हमारे डिज़ाइन की जो अभी छः सिलाइयाँ हैं वो कंप्लीट हो गई हैं। बस इन्हीं छः सिलाइयों को आपने रिपीट करते हुए जाना है अपने पूरे प्रोजेक्ट में, तो आपका ये खूबसूरत सा डिज़ाइन जो है बनता जाएगा। आप भी इसको एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, बहुत ही प्यारा लगता है। बच्चों के किसी भी प्रोजेक्ट पर आप इसको डाल सकते हैं। अगर आपको मेरा आज का डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करिएगा।
तो मिलती हूँ कुछ नई वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।